तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, बिगड़ के मत वाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज के इस वीडियो हम बात करने वाले हैं सुपर स्मैश 2022 एंड 23 match नंबर 29। अगर हम इस match की बात करें तो वेलिंगटन वर्सेज ऑकलैंड के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे वेलिंगटन की बात करें, जो इनकी शुरुआत हुई थी ना बहुत ज़्यादा अच्छी हुई थी, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते गए ये धड़ाम हो गए, बिल्कुल गिर गए। वहीं दोस्तों ऑकलैंड की बात करें ना तो इनकी शुरुआत अच्छी हुई थी और ना अभी तक कुछ अच्छा कर पाए, मतलब स्ट्रगल कर रहे हैं कौन ऑकलैंड की टीम। और वेलिंगटन की टीम की बात करें तो वहाँ वेलिंगटन भी मतलब बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रही, जिस तरह से शुरुआत करी थी अभी बिल्कुल फिस्ती साबित हो गए वैसे। लेकिन हम बात करें जो इस सीजन इनके बीच में एक match खेला गया था, उस match को जो ऑकलैंड की टीम थी ना वो रॉन देती है किसको, वेलिंगटन को। बोली हम किसी के सामने कैसी परफॉर्मेंस करें भाई साहब, लेकिन हमने आपको तो हरा ही दिया। तो वेलिंगटन बोलेगा हाँ जी यार, मतलब सबसे ये हार रहे थे, बस मुझे आए मुझे हरा दिए, ये तो यार बेइज्जती हो गई ना। मतलब जो टीम सबसे हार रही है वेलिंगटन उस टीम से हार गई यानी ऑकलैंड से। तो भाई लोग क्या हमेशा जब ऑकलैंड वेलिंगटन के सामने आता है भारी पड़ता है, या बस इस बारी हरा दिया? जो बाकी बारी दोनों टीमें आमने सामने आई हैं तो उस बार की कहानी कुछ अलग रही है। चलो हम ना इसे जान ही लेते हैं, यानी हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। तो अभी तक इनके बीच में 32 match खेलेगा, जिसमें से वेलिंगटन ने 14 match जीता, ऑकलैंड ने जीते 18। अगर हम यहाँ पे देखें तो जो वेलिंगटन की टीम है ना वो तो पीछे ही रहती है किससे, ऑकलैंड से। मतलब ऑकलैंड ज्यादा मैचेस जीतता है किसके, वेलिंगटन के सामने। Basin Reserve वेलिंगटन में इनके बीच में अभी तक 12 match खेला गया, जिसमें से 5 match जीता वेलिंगटन ने और 7 match जीता ऑकलैंड ने। यानी जो ऑकलैंड की टीम है Basin Reserve यानी वेलिंगटन के घर में जाती है और वेलिंगटन को धूल चटा के आ जाती है, इनको मैचेस हरा देती है और ये बेचारे कुछ कर ना पाते। फरवरी के महीने में इनके बीच में 3 बार आमना सामना हुआ, जिसमें से एक match जीता वेलिंगटन ने, 2 match जीता ऑकलैंड ने। तो जो फरवरी का महीना यहाँ पर भी जो ऑकलैंड की टीम है ना वेलिंगटन के सामने बढ़िया परफॉर्मेंस करती नजर आ रही है। संडे के दिन इनके बीच में 5 match खेला गया, जिसमें से 2 match जीता वेलिंगटन ने, 3 match जीता ऑकलैंड ने। अगर हम यहाँ पे देखें तो कहीं ना कहीं मामला बराबरी का नजर आ रहा है। लास्ट 5 मुकाबले की बात करें तो वेलिंगटन ने 3 match जीता और ऑकलैंड ने जीते 2। तो भाई लोग अगर हम यहाँ पे लास्ट 5 मुकाबले की कहानी बयां करें तो जो वेलिंगटन की टीम है ना बिल्कुल इन्ना सा ऑकलैंड से आगे नजर आ रही है, लेकिन बाकी जगह बाकी रिकॉर्ड्स की बात करें तो हर जगह जो ऑकलैंड की टीम है वो वेलिंगटन से बेहतर नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों बात वही होती ना, पहले क्या हुआ भूल जाओ, अभी क्या हो रहा उसे देखो। तो अभी की बात करें तो यहाँ पे जो वेलिंगटन है थोड़ा बहुत ठीक ठाक परफॉर्मेंस करने लग गई है किसके, ऑकलैंड के सामने। दोस्तों क्या फिर से वेलिंगटन वैसी ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर पाएगा और करेगा मैदान फतेह, या ऑकलैंड बोलेगा ना जी बहुत हो गया तुम्हारा ठीक ठाक, इस बार तो हम करेंगे जबरदस्त परफॉर्मेंस और करेंगे पलटवार। चलो जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप ही मेरा सपोर्ट ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या आपको भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं। जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में, बहुत ही मजे में। तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पर ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग ये जो match है ना संडे 5 फरवरी इंडिया टाइम अनुसार सिक्स टेन ए एम यानी बिल्कुल मॉर्निंग से ना आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा Basin Reserve वेलिंगटन में। यहाँ के मैदान पे अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के और 36 match खेले गए, जिसमें से 19 19 match में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, 16 match में क्या हुआ टारगेट चेज, और दोस्तों एक match में टारगेट टाई। अगर हम यहाँ पे देखें तो बिल्कुल इतना सा टारगेट डिफेंड ज्यादा हुआ है, नहीं तो बराबर की कहानी भी कह सकते हैं चेज और डिफेंड के। अब ये स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 159 एक सौ उनसठ रन, टारगेट चेज की बात करें 155 155 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 match में से 8 match में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 171 171 प्लस स्कोर बनेगा, 10 match में से 8 match में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 155 से 171 के बीच में स्कोर होगा तो अभी समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो match होते हैं ना थोड़ा सा आपको मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो ग्रोथ है। शुरू में जो तेज गेंदबाज होते हैं ना, जो उनकी बॉल होती है सीम के साथ स्विंग करती है, पाँच छह ओवर रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन जैसे जैसे match आगे बढ़ता है, जब बॉल थोड़ा सा पुराना हो जाता है तो जो बॉल होता है ना बैट पे आना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो सिक्सटी मीटर से 65 मीटर की, तो मतलब जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनको थोड़ा सा पिटाई होती है, हालांकि विकेट भी एक आता मिल जाते हैं लेकिन पिटाई होती है, तो शुरू में रन बनते नहीं, बाद में रन बनते, इसलिए यहाँ पे जो match होता है ज्यादातर आपको मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलता है। अगर हम आज के match में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 40 से 45 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 150 से 165 के बीच में देखने को मिल सकता है। तो भाई लोग यहाँ के मैदान पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जो match होगा उससे अपने नाम पे करेगी, चलो जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे वेलिंगटन की। तो वेलिंगटन ने अभी तक 9 match खेले, 9 match में से 3 match जीते, 4 match हार गए और 2 match इनके नो रिजल्ट है। इन भाई साहब के 16 पॉइंट्स है किसके, वेलिंगटन के, जो 3 match जीते ना शुरू के बैक टू बैक 3 match जीते, उसके बाद 2 match रिजल्ट नो रिजल्ट रहते हैं और बैक टू बैक 4 match हार भी जाते हैं। मतलब शुरुआत इनकी जबरदस्त हुई थी लेकिन उसके बाद बिल्कुल धड़ाम, मतलब एक कदम भी ना चल पाए, क्योंकि उस पहले इनकी बल्लेबाजी भी काफी ज्यादा बढ़िया, काफी ज्यादा सॉलिड नजर आ रही थी, बढ़िया परफॉर्मेंस भी कर रहे थे और गेंदबाजी भी बढ़िया चल रही थी। लेकिन जैसे जैसे match आगे बढ़ता गया बल्लेबाज फ्लॉप होते गए, गेंदबाज भी फ्लॉप होते गए और ये match हारना स्टार्ट कर दिया। चाहे हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी जो है दीवान बिस्वाका की बात करें, डिक केली की बात करें, टॉम ब्लंडेल या रचिन रविंद्रा की बात करें, मतलब सभी बल्लेबाजों की वही कहानी है। एक आधा बल्लेबाज बढ़िया परफॉर्मेंस करता है, एक आधा बल्लेबाज बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पाता। बाकी गेंदबाजों की भी वही कहानी रही। चाहे हम यहाँ पे लोगन वन बीक की बात कर ले, कप्तान पीटर यंग हसबैंड की बात कर ले, माइकल स्लेडन की बात कर ले, मतलब सभी गेंदबाजों की वही कहानी रही कि मतलब सभी मैचों में एक आता गेंदबाज बढ़िया गेंदबाजी करे, नहीं तो गेंदबाजी भी इनकी अच्छी ना चल रही है। तो इसीलिए जो इनकी शुरुआत हुई थी जीत जीत जीत, अभी क्योंकि जब बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे तो इनकी जो शुरुआत हो गई है हार हार हार। तो इस चीज को बदलना चाहेंगे, कैसे बदलेंगे? बल्लेबाज और गेंदबाजों को बढ़िया परफॉर्मेंस करनी पड़ेगी। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे ऑकलैंड की बात करें तो इन्होंने नौ match खेला, नौ match में से दो match जीता, पांच match हार गए, एक match नो रिजल्ट रहा, एक match इनका टाई भी हुआ। तो इनके 12 पॉइंट्स। अगर हम यहाँ पे देखें तो ओवरऑल जो इनकी परफॉर्मेंस है ना बहुत अच्छी नहीं चलेगी, ना तो बल्लेबाज अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ना तो गेंदबाज अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। जॉर्ज वर्कर और कॉल ब्रिक्स की बात करें तो अपनी टीम के लिए अच्छी शुरुआत नहीं दिला पा रहे, जिस तरह से अच्छी शुरुआत होनी चाहिए, जिस तरह से ओपनिंग जोड़ी जबरदस्त होनी चाहिए।
विलियम ओडोनेल की बात कर ले या कप्तान रॉबर्ट ओडोनेल की बात कर ले, जिस तरह से मिडिल ऑर्डर को संभालना चाहिए कभी संभाल पाते कभी नहीं संभाल पाते। बेन हॉर्न और सीन सोलिया की बात करें तो ये दोनों ठीक ठाक बल्लेबाजी करें, मतलब जितना इनके हिस्से में आता है, जिस तरह से इनको फिनिश करना होता है, और बेन हॉर्न और सीन सोलिया अच्छे से फिनिश करते हैं, लेकिन क्या ही कर सके, क्योंकि जब यही दोनों बल्लेबाज बढ़िया बल्लेबाजी करेंगे, बाकी के शुरू के चार बल्लेबाज है नील बटा सन्नाटा रहेंगे, तो ये दोनों क्या ही कर लेंगे अकेले। तो इनके साथ वही हो रहा, दो बल्लेबाज तो अकेला match जिता ना पाएगा, सभी बल्लेबाजों को सही बल्लेबाजी करनी पड़ेगी। बाकी गेंदबाजी की बात करें, काइल जेमिसन भी अब तो आ गए। काइल जेमिसन की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, ये तो आईपीएल भी खेल चुके हैं, आरसीबी की टीम से, न्यूजीलैंड को भी टीम को प्रेजेंट कर चुके हैं, लेकिन काइल जेमिसन का बल्ला गेंदबाजी उतनी अच्छी नहीं चल रही है। आदित्य अशोक की बात करें जो इनकी स्पिन है अपने जाल में ज़्यादा बल्लेबाजों को नहीं फंसा पा रहे हैं। डेनरू फ्रेंच की बात करें तो ये भी मतलब थोड़ा सा फीके फीके से नजर आ रहा था, मतलब इनकी गेंदबाजी में भी नाम तो बड़े हैं लेकिन काम छोटे किए, मतलब दमखम नजर नहीं आ रहा परफॉर्मेंस से। नाम से तो दमखम नजर आ रहा है लेकिन परफॉर्मेंस से दमखम नजर नहीं आ रहा है, इसलिए जो ऑकलैंड की दुर्दशा है ना ये भी काफी ज्यादा खराब है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो भाई साहब मुझे दोनों टीमें एक ही थैली की चट्टे बट्टे नजर आ रही हैं, दोनों टीमें बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही। एनालिसिस हमने कर ले, अब वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हैं इंतजार, कौन सी टीम है जो ये match होगा उसे अपने नाम पे कर सकती है। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है आपका भाई आपके लिए काफी ज्यादा मेहनत करता है और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप ही मेरा सपोर्ट ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई के लिए चांद तारे तोड़ के लाएगा ना जी, कोई भी ना आएगा। और आपको भी चांद तारे तोड़ने नहीं है, बस चैनल को सब्सक्राइब करना अपने भाई का, क्योंकि मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं, तो इतना तो अपने भाई के लिए कर सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस match की बात करें, जो match है ना वो 50-50, 50 वेलिंगटन एंड 50 टीम ऑकलैंड। लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है जो match है ना टीम वेलिंगटन अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से ये जो match है टीम वेलिंगटन अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना? क्योंकि इस match की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे Telegram पर मिल जाएगी। जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो काफी फायदे में, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक ही चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले match की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.